प्रहा टाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना बोलें महिस ग्रामदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहा टाइम्स मुम्रा बाइपास पर आज दोपहर में एक ट्रक ने कार को टक्कर मार दिया बताया जा रहा है कि टक्कर के बाद काफी दूर तक कार को घिसड़ते हुए ये ट्रक लेकर आगे तक गया कार ड्राइवर परवीन भूइल बताया कि शेल फाटा से वो ठानी की तरफ जा रहे थे मगर लाल किले धाबे के नस्दिक पहुशते ही एक ट्रक ने उनकी कार को पीछे की तरफ से टक्कर मार दिया और कार का रुख ट्रक की तरफ सामने से घोम गया और काफी दूर तक ये ट्रक उनकी कार को घसीड़ते हुए लेकर गया वहें ट्रक ड्राइवर नाउनीद ने बताया कि हलका समोड होने की वज़े से अचानक कार सामने आ गई और ये हाथसा हो गया है हलाकि कार के आगे का हिस्सा पूरी तरह से छतिगरस्त हो गया है और कार ड्राइवर परवीन होईर को हलकी सी चोट भी लगी है हाथसा होने की वजह से काफी देर तक ठाने की तरफ मुम्रा बाइपास पर जाने वाला जो रास्ता है ये काफी देर तक यहाँ पर ट्राफिक जांग रहे हला कि ट्राफिक कर्मचारी मौके पर पहुँचे और छतिग्रस्त हुई कार को पहले रोड से किनारे किया गया इसके बाद काल ड्राइवर पर्वीन वुईर और ट्रक ड्राइवर प नोनीट के इन दोलों का लाइसे मुम्रा पुलिस ने लेली और मुम्रा पुलिस इन दोलों को अपने साथ ले कर गई ले कर गई